हरे कृष्णा, राधे राधे। thakurji के इस परिवार में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आप लोगों को याद होगा, एक दिन पहले मैंने ये बॉक्स दिखाया था और बताया थे कि राधा रानी के लिए सबसे पहला gift आया हुआ है और आप सभी लोगों ने बहुत सारा प्यारा प्यारा गिफ्ट गेस किया था, पर ये gift कुछ अलग था। ये है बेड बना के आए हैं और ये gift आई है मेरे मिडिल सिस्टर के तरफ से। मतलब हम लोग तीन बहन हैं और जो मेरे बीच वाली सिस्टर है ना, उन्होंने भेजा है ये gift. और ये प्योर सगुन का, सागवान का जो वुड होता है उससे बना हुआ है। और अब हम इनको असेंबल भी कर लेते हैं। मैंने इनको निकाल लिया था और इसके ऊपर जो काम किया गया है वो बाय गॉड में बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर है, बहुत ही प्यारा है। हमने नॉर्मली जो इस तरह का बेड, पलंग जिसको बोलते हैं, ये पलंग जो है बड़े साइज़ का देखते हैं और हमारे घर ऐसे पुराने पलंग मैंने देखा हुआ था। तो मतलब मेरे मन में बहुत इच्छा होती थी कि मेरे गोपाल जी के लिए, मेरे तब तक तो राधा रानी थी नहीं और राधा रानी के लिए मतलब मैंने कभी आएंगे करके ऐसा सोचा भी नहीं था, पर मुझे बड़ा इच्छा होता था कि ऐसे ही एक पलंग मेरे गोपाल जी के लिए हो जाए। तो जैसे ही राधा रानी आई तो मेरे ये इच्छा भी पूरी हो गई और अचानक से हो गई। आ, प्योर सागवान वुड के है तो थोड़ा महंगा तो है, पर उसने मुझे प्राइस नहीं बताया। तो लेकिन आप लोगों को ये डिज़ाइन कैसे लगा? ये स्क्रू सिस्टम है, ये ना पूरा खुल जाता है, फोल्डिंग हो जाती है पूरा। इसको खोल के आराम से ट्रांसपोर्ट में भेज सकते हैं, इस तरह से वो भेजा है। तो जो उनकी मिस्त्री थे पहले बोल रहे थे कि सिंगल ऐसे बनाएंगे जो खोलने वाला नहीं होता है, पर सिस्टर ने यही बोला कि भेजना है तो उस हिसाब से बना दो। तो उन्होंने बहुत बढ़िया काम करके भेजा है, बहुत ही बढ़िया। और मैं इस पर हमारे लाडो रानी गोपाल जी को बैठा के आप सभी लोगों को दर्शन ज़रूर कराऊंगी। मुझे, मेरे लिए ये जो बेड है ना, ये जो पलंग है ना, ये एक सपना से कम नहीं है। बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा है। और इतना प्यारा gift मतलब आ जाए आएगा मैंने कभी सोचा नहीं था। आप लोगों ने मेरे कई सारे वीडियोस में ना एक कमल के फूल जैसा देखे हैं, पलंग जैसा सिंहासन बोल सकते हैं, बहुत लोग पूछे थे। तो वो मेरी सिस्टर का पलंग है, सिंहासन है। और उन्होंने जब वो बनाया था तब मुझे बताया नहीं था, पर मेरे लिए भी ये बना लिया था और ये अब आया मेरे पास। तो ये देखिए इनका जो ओवरऑल एक लुक है, इतनी क्यूट है देखने में, इतनी बढ़िया है ना, मैं क्या बताऊँ। तो आप सब लोग भी ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये पलंग कैसे लगा। यहाँ पे मोर का डिज़ाइन बना हुआ है, मुझे नहीं पता अभी कैमरा में कितना अच्छा आ रहा है, बट सामने से देखने में ना ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। तो ये देखिए दोस्तों इस तरह का है। और इसमें मेरी राधा रानी, मेरे गोपाल जी सब आ जाएंगे क्योंकि काफ़ी बड़ी साइज़ का है। इसके जो अंदर बैठने वाला जगह है वो अठारह इंच के है लंबाई में, बारह से चौदह चौदह इंच के है शायद चौड़ाई में। तो काफ़ी बड़ी साइज़ का ये पलंग है। तो दोस्तों कैसे लगा ज़रूर बताना, कमेंट्स करना और इनके ऊपर बैठा के दर्शन भी कर देंगे हम जल्दी और नया कुछ चीज़ लेके फिर से जल्दी हाजिर होंगे। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है। मुझे इनका ये पहला तोहफ़ा मतलब बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है और ये जो है ये मैं हमेशा मेरे पास रहेगा। ये ऐसी चीज़ है कभी ख़राब नहीं होने वाली चीज़ है। मुझे राधा रानी का ये gift बहुत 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 ज़्यादा पसंद आया है। आप लोगों को भी अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों साथ में बने रहे, फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो, कोई नया अनुभव, कोई नया चीज़ के साथ। तब तक के लिए विदाई दीजिए। हरे कृष्णा, राधे राधे।